Hello everyone, welcome to my channel NEET explanation. तो हमने जो पहला पार्ट था fundamental unit of life के चैप्टर फाइव का, क्लास नाइन्थ का, तो उसमें हमने पढ़ा था कि cell क्या होता है, cell की डिस्कवरी किसने की थी, रॉबर्ट हुक ने, और microscope के बारे में भी हमने थोड़ा बहुत पढ़ा था। उसके बाद हमने कुछ एक्टिविटीज़ भी की थी। उसका जो एक्टिविटीज़ में था कि microscope में क्या-क्या दिखता है जब हम ऑनियन पील को microscope में देखते हैं, वो भी किया था। तो अगर आपने ये अब आपको नहीं आता है तो आप देखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो का फर्स्ट पार्ट देख सकते हैं। और आज हम जो जो टॉपिक्स कवर करेंगे वो हैं plasma membrane, plasma membrane और सेल मेम्ब्रेन, और cell किससे मिलके बना होता है ये सब, cell Wall कहाँ है cell Wall, तो हम cell Wall को कवर करेंगे और nucleus को भी ट्राई करेंगे कवर करने का। सो हम कम टाइम में बहुत अच्छे से कवर करने की पूरी कोशिश करेंगे, और भी अगर एक घंटे के सेशन में जितना कवर हो पाएगा उतना ट्राई करेंगे। अगर नहीं हो पाया तो हम इसका थर्ड पार्ट भी लेके आएंगे इस यूनिट फाइव चैप्टर फाइव का। सो हमने यहाँ तक फर्स्ट चैप्टर में कवर कर दिया था, तो इसके बाद से हमें पढ़ना है। ओके, तो अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिए, और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जो कि बेसिक चीज़ें सब लोग के बोलते हैं, तो आपको समझ ही आ गया होगा। सो let's start. और आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं मुझसे। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। ज़्यादा बातें नहीं करते हैं। तो मैं हिंदी में इंग्लिश में दोनों में ट्राई करती हूँ कि जिस जो उससे जो भी इंग्लिश में बच्चे जो भी इंग्लिश टू इंग्लिश पढ़ते हैं उनको भी ये समझ में आए, और जो हिंदी में भी बच्चे सीखना चाहते हैं, चैप्टर्स को अच्छे से समझना चाहते हैं, वो भी समझ सकें। तो ये हम NCERT से कवर कर रहे हैं क्लास नाइन्थ का चैप्टर फाइव। ओके, तो आप बुक आपके पास अगर हार्ड कॉपी है तो आप हार्ड कॉपी से पढ़िए, या फिर आप NCERT की ऐप वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से बहुत ईजीली, या NCERT की वेबसाइट पर भी चेकआउट कर सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले क्या है, what is cell made up of, cell किससे मिलके बना होता है, और what is the structural organisation of a cell. तो हमें ये पता होना चाहिए कि cell कैसे बना, किस चीज़, किन किन चीज़ों से मिलके बना होता है, उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है उन उन चीज़ों का, उनका ऑर्गेनाइजेशन कैसा होता है। जैसे हम घर में सामान रखते हैं, कहीं कहीं किचन होता है हमारा, हम्म, कहीं बाथरूम होता है, कहीं हमारा स्टोर रूम होता है। ऐसी cell में भी अलग अलग चीज़ें डिवाइड होंगी, कुछ सामान वगैरह जैसे हम घर में रखते हैं वैसे ही cell में भी कुछ ऑर्गेनल्स वगैरह होते हैं। तो उस तरीके से आपको पता होना चाहिए कि उनका ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है, हर चीज़ का काम क्या होता है। So let's start.
So we see that cell has special components called cell organelles. ठीक है, cell के हमें पता ही है कि cell के पास कुछ स्पेशल कंपोनेंट्स होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, ऑर्गेनल्स बोलते हैं। ठीक है, what is cell, how is cell organized, हमें देखना है अब cell कैसे ऑर्गेनाइज होता है। ठीक है, ऑर्गेनल्स तो होते हैं ये पता चल गया हमें, पर ऑर्गेनाइज कैसे होता है, ये ऑर्गेनल्स कैसे कैसे प्रेजेंट होते हैं, कहाँ कहाँ प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो we if we see study of cell under microscope, तो हमें कौन तीन फीचर्स दिखेंगे जो कि सब में कॉमन हैं। तो कौन कौन से हैं वो तीन फीचर्स जो सब cell में होते हैं? Plasma membrane, nucleus और साइटोप्लाज्म। ये तीन फीचर ऐसे हैं जो सारी सेल्स में कॉमन होते हैं। ओके, और यही जो सारी एक्टिविटीज़ होती हैं इनसाइड और इंटरेक्शन होता है आउटसाइड ऑफ cell का, मतलब अंदर ही अंदर cell में क्या क्या चल रहा है या फिर वो बाहर cell के इंटरेक्ट इंटरेक्ट कर रहा है किसी भी चीज़ से, एनवायरनमेंट से, तो ये सब इन्हीं तीन फीचर्स की वजह से पॉसिबल हो पाएगा। ओके, सो तीन फीचर्स ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो इनके बारे में तुम्हें पता ही होना चाहिए। सो सबसे पहला जो फीचर था plasma membrane, उसको हम कवर करते हैं। तो plasma membrane को हम सेल मेम्ब्रेन भी बोलते हैं। तो plasma membrane का सबसे पहले हमें cell का स्ट्रक्चर देखना चाहिए और उसमें plasma membrane कहाँ होती है ये पता होना चाहिए हमें। ओके, सो ये है plasma membrane. I hope आप लोगों को दिख रही हो plasma membrane. ये plasma membrane है, ये इसको cell को, ये एक एनिमल cell है, इसको इस तरीके से लाइन करके रखती है। ठीक है, ये एनिमल cell है। ठीक है, और जो तीन इंपॉर्टेंट फीचर्स थे वो कॉमन थे सारी सेल्स में, वो कौन कौन से थे? Plasma membrane, साइटोप्लाज्म और nucleus. ये तीन इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं जिससे सारी लाइफ प्रोसेसेस जो इंटरेक्शन होता है cell के अंदर वो पॉसिबल हो पाता है। तो ये तीन मैंने आपको लोकेशन इनकी दिखा दी है। और भी ये सारे जो इंपॉर्टेंट फीचर्स दिख रहे हैं आपको, Golgi apparatus, smooth endoplasmic reticulum, nuclear envelope, ribosome, lysosome, mitochondria, rough endoplasmic reticulum, ये सब हम आगे चैप्टर्स में cell organelles जब कवर करेंगे तो देखने मिलेंगे हमें। तो इनके सबके स्ट्रक्चर कैसे होते हैं, उनका फंक्शन क्या होता है, कहाँ होती है, सब हम सब कुछ हम कवर करेंगे। अभी आपको ये तीन हम कवर करेंगे आज। ओके, तो आप लोगों ने लोकेशन अच्छे से देखनी है। nucleus ये है, plasma membrane ये है, और साइटोप्लाज्म कौन सा है, जो इसके अंदर ये फ्लूइड भरा हुआ है जो आपको ट्रांसपेरेंट कलर का नज़र आ रहा है, ये सब कुछ साइटोप्लाज्म में ही आता है। ये सारी ऑर्गेनल्स हैं, ये साइटोप्लाज्म में ही प्रेजेंट होती हैं। तो ठीक है, तो अब हम जो plasma membrane है उसके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं।
सो, हम plasma membrane को डिटेल में पढ़ेंगे। तो plasma membrane को हम plasma membrane भी बोलते हैं और सेल मेम्ब्रेन भी बोलते हैं, ठीक है। सेल मेम्ब्रेन तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है plasma membrane और सेल मेम्ब्रेन के बीच में, ठीक है। It is the outermost covering of the cell. Cell की सबसे जो cell, ये cell है, इसकी जो आउटर मोस्ट कवरिंग सबसे होगी तो उसको हम plasma membrane बोलेंगे, ठीक है। और सेल मेम्ब्रेन दोनों चीज़ कॉमन ही है, ठीक है। उसके बाद क्या करती है, ये सेपरेट करती है contents of the cell from its external environment, ठीक है। जो कंटेंट होंगे cell के उसको cell, जैसे ये cell है, ठीक है, ये cell है, ठीक है, ये एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है, मतलब cell के बाहर की चीज़ें हैं और ये cell के अंदर की चीज़ें हैं। तो इसको सेपरेट करने का काम कौन कर रहा है बीच में, ये लेयर कर रही है, है ना। तो इसको plasma membrane क्या करती है, सेपरेट करने का काम करती है जो cell के अंदर की चीज़ें हैं और उसके बाहर की, एक कॉमन लैंग्वेज में बोले तो, ठीक है। उसके बाद प्ला, plasma membrane और क्या करती है, plasma membrane अलाउ करती है और परमिट करती है एंट्री और एग्जिट, ठीक है। एक गेट का काम करती है, जो भी मटेरियल्स cell से बाहर जा रहे हैं या फिर जो अंदर आ रहे हैं cell के, उनको अलाउ कौन करता है, plasma membrane करती है, ठीक है। उसके बाद क्या है, उसके बाद है कि इट ऑल्सो प्रिवेंट्स मूवमेंट. हाँ, तो इसका मतलब मूवमेंट ही, जो भी मटेरियल अंदर बाहर मूवमेंट हो रहा है कुछ भी, तो सबको plasma membrane ही अलाउ करती है, परमिट करती है। इसीलिए इसको सेल मेम्ब्रेन को इसको सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन भी बोला जाता है, क्योंकि ये सिलेक्ट करके मतलब मटेरियल जो भी इसको चाहिए होता है मॉलिक्यूल सिलेक्ट करके अपने अंदर cell के आने देती है और बाहर जाने देती है, ठीक है। इसीलिए इसको सिलेक्टिवली परमिएबल बोला गया है। जब इसको ज़रूरत होगी तब अलाउ करेगी, जब नहीं होगी तो नहीं करेगी, ठीक है। सेल मेम्ब्रेन इज, आपको याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है, plasma membrane is selectively permeable, okay. उसके बाद क्या है, how does the movement of the how does the movement of the substance take place in cell, ठीक है। तो ये मूवमेंट जो अंदर बाहर जा रहा है ये कैसे होता है, ठीक है, सब्सटेंस कैसे बाहर cell से आ जाते हैं और अंदर चले जाते हैं, तो ये एक प्रोसेस होती है जिसके बारे में अब हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो some substance like carbon dioxide और ऑक्सीजन ये सेल मेम्ब्रेन के थ्रू जाते हैं। कौन सी प्रोसेस के थ्रू, diffusion के थ्रू। ये cell है तो इसके अंदर बाहर जाते हैं किस कौन सी प्रोसेस के थ्रू, diffusion के थ्रू। diffusion के बारे में आपने पहले भी अपने कुछ एट्थ क्लास में आई थिंक चैप्टर्स में, अर्ली चैप्टर्स में पढ़ा होगा, ठीक है, कि diffusion क्या होती है, कैसे वर्क होता है, ठीक है। अगर आपको नहीं याद है तो अभी हम पढ़ेंगे आगे चल के भी थोड़ा बहुत इसके बारे में।
तो इसके थ्रू plasma membrane के थ्रू कौन कौन से सब्सटेंस जाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड और O2, ठीक है। तो उसके बाद क्या होता है कि diffusion का प्रोसेस क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना। तो इसमें क्या होता है, स्पॉन्टेनियसली मूवमेंट होता है ऑफ सब्सटेंस, सब्सटेंस का आना जाना स्पॉन्टेनियस मूवमेंट कह सकते हैं आप, ठीक है। और कैसा मूवमेंट होता है, सब्सटेंस कहाँ से कहाँ मूव करते हैं, from high concentration to low concentration, ठीक है। जैसे आप समझ लीजिए ये एक cell है, ठीक है, इसमें CO2 बहुत ज़्यादा हो गया है, ठीक है, cell के अंदर, तो ये कहाँ मूव करेगा, cell से बाहर जाएगा। हाई कंसंट्रेशन यहाँ पे है ना, CO2 का कंसंट्रेशन ज़्यादा है और बाहर CO2 एक मतलब कम है, तो ये कहाँ से जाएगा, from high concentration to low concentration move करेगा, ठीक है। सो, जो भी मैंने आपको बताया तो उसमें बुकिश लैंग्वेज में थोड़ा देख लेते हैं। सो, जैसे ये सब कुछ cell में होता है तो क्या होता है, some substances like CO2, इनको हम सेलुलर वेस्ट भी कह सकते हैं। तो cell के अंदर जो वेस्ट होता है तो उसको सेलुलर वेस्ट बोलते हैं, ठीक है, to be excreted out from the cell, ठीक है। जब इसमें हाई कंसंट्रेशन हो जाती है cell के अंदर तो उसको एक्सक्रीट, एक्सक्रीट मतलब बाहर निकलना एक तरीके से cell के, ठीक है। तो इनसाइड जब ज़्यादा हो जाएगा, हाई हो जाएगा, तो फिर बाहर कंपैरिजन में लो होगा, तो वो अंदर से बाहर आएगा, ठीक है। तो CO2 compare to side, okay okay ये हो गया। और फिर क्या है ये मतलब CO2 अंदर से बाहर कब तक आएगा, जब तक यहाँ पे बैलेंस नहीं हो जाएगा, मतलब दोनों जगह एकदम बैलेंस सिचुएशन नहीं आ जाएगी, CO2 जितना अंदर है उतना बाहर है, उतना बैलेंस आ जाएगा, तब ये एक्सचेंज होना बंद हो जाएगा, ठीक है। जब तक बैलेंस नहीं आ जाता तो ये CO2 exchange होना जा, मतलब इसका अंदर जाना बाहर जाना लगा ही रहेगा। अगर बाहर हाई कंसंट्रेशन है, अंदर लो कंसंट्रेशन है, तो बाहर से वो अंदर जाएगा, और अंदर लो है और बाहर हाई है तो बाहर से अंदर जाएगा, मतलब समझ रहे हैं आप, हाई हमेशा high concentration to low concentration ही जाएगा ये, ठीक है। उसके बाद ऐसा ही O2 के साथ भी होगा। जब O2, जब O2 enters the cell by a process called diffusion, when the level of concentration of O2 inside the cell decreases, जब O2 का concentration cell के अंदर कम होगा तो और बाहर, बाहर के एटमॉस्फेयर में O2 oxygen ज़्यादा होगा तो कहाँ जाएगा O2, बाहर से अंदर, क्योंकि बाहर हाई कंसंट्रेशन है O2 का और अंदर लो है, ठीक है। तो हमेशा diffusion क्या होता है, हाई टू लो ही मूव करता है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है, diffusion plays important role in gaseous exchange of the cells as well ठीक है, अपने एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से। ओके, तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है गैसियस एक्सचेंज में diffusion. Water also obeys law of diffusion. Water भी ये diffusion का जो लॉ है, high concentration to low concentration, ये मानता है। ठीक है, water molecule through such process when selectively permeable membrane, ऐसा जब diffusion का प्रोसेस होता है वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ, जब सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन से थ्रू जाता है तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, osmosis. ठीक है, तो semi permeable selectively permeable membrane कौन सी थी, plasma membrane. मैंने आपको बताया ही कि plasma membrane कैसी है, सिलेक्टिवली परमिएबल है। कहाँ था, हमने यहाँ पर आता ना, plasma membrane सिलेक्टिवली परमिएबल होती है। ठीक है, तो जब ये प्रोसेस वाटर के साथ होती है और जब मैम सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन काम करती है diffusion में, तो उस टाइम इसको कहते हैं osmosis. तो I think आपको डिफरेंस, डिफरेंस जो diffusion में है क्लियर है। ठीक है, सो जब मॉलिक्यूल, कोई भी मॉलिक्यूल है, जब वो हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन में जाता है तो उस प्रोसेस को सिंपली diffusion बोलते हैं। ठीक है, और अगर कोई भी मतलब वाटर मॉलिक्यूल स्पेशली, ठीक है, diffusion के प्रोसेस को ओबे करते हुए सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन के through high concentration to low concentration move करता है तो उस प्रोसेस को osmosis कहते हैं। ठीक है, तो I hope आपको डिफरेंस क्लियर है, बहुत क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए क्योंकि कभी कभार एग्जाम में पूछ लेते हैं diffusion और osmosis में डिफरेंस क्या है, तो ये आपको पता होना चाहिए। ओके, फिर उसके बाद हम करते हैं the movement of water across plasma membrane is also affected by the amount of substance dissolved in water. ठीक है, तो ये सिंपल सी बात है, जितने भी वाटर मॉली वाटर में सब्सटेंस डिजॉल्व हैं तो वो अफेक्ट कर सकते हैं जब वाटर मूव कर रहा होगा plasma membrane में। ओके, तो thus osmosis is the passage of water from region of high concentration through selectively permeable membrane to a low concentration till equilibrium is reached. ठीक है, तो मैंने आपको ये बताया ही था कि osmosis के प्रोसेस में क्या होगा, इसमें जब तक पानी मतलब एक cell में जैसे cell है, ठीक है। इसमें ये प्रोसेस कब तक होगी, जब तक जैसे मॉलिक्यूल जा रहा है कोई भी, O2 समझ लीजिए, कोई भी मॉलिक्यूल है, ये कब तक इसमें एंटर होगा, जब तक O2 O2 जाता रहेगा तब तक, जब तक यहाँ पे और यहाँ पे एक बैलेंस इक्विलिब्रियम ना आ जाए तब तक ये प्रोसेस चलती रहेगी, ठीक है। तो ये osmosis आपको आई थिंक क्लियर हो गया होगा। उसके बाद इसमें कहा है what happens if you put an animal cell और plant cell in a sugar और सॉल्ट सॉल्यूशन। तो आप सोच के देखिए कि आप कोई भी अगर cell है उसको आप शुगर सॉल्यूशन में या सॉल्ट सॉल्यूशन में रखेंगे तो क्या होगा। तो तीन चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है, थ्री थिंग्स कैन हैपन। वो तीन चीज़ें ये हैं, वन टू थ्री, थ्री, तीन, तीन पॉइंट में इसको डिस्क्राइब किया गया है, ठीक है। तो हम पहले, पहले देखते हैं कि पहली चीज़ क्या हो सकती है अगर हम अपनी कोई भी cell है उसको शुगर या सॉल्ट सॉल्यूशन में हाई कंसंट्रेशन में रखेंगे तो क्या होगा, ठीक है। तो if the medium surrounding the cell has high concentration of water then the cell, meaning that outside solution is very dilute, ठीक है। The cell will gain water by osmosis, such solution is called hypotonic solution. तो इसका बेसिक कहने का क्या मतलब हो रहा है कि आप कोई भी cell को अगर किसी हाई कंसंट्रेशन में रखेंगे, जैसे ये हमारा कोई कंसंट्रेशन है, हाई कंसंट्रेशन है इसमें आपका, ठीक है। तो जैसे हम एक एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझ सकते हैं कैसे, कि जैसे हमने इसमें कोई भी cell रखी या फिर हमने रख दिया एक रेजिन, ठीक है, रेजिन मतलब दाख होती है, दाख जो ड्राई फ्रूट होता है, ठीक है, इसको हमने एक सोल्यूशन में रखा, हाई सोल्यूशन है, हाई कंसंट्रेशन है इसमें, ठीक है, समझ लीजिए वाटर का है, ठीक है, ये वाटर वाटर है इसमें डॉट डॉट कलर में, और ये रेजिन है, ठीक है, दाख। तो क्या होगा, रेजिन के अंदर है ये सूखी ड्राइड रेजिन है, तो इसमें पानी की कम है, ठीक है, तो पानी का कंसंट्रेशन कम है, बाहर पानी का कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो क्या होगा, बाहर का जो पानी होगा वो रेजिन के अंदर चला जाएगा और ये दाख फूल जाएगी, है ना। तो ये क्या हुआ, पानी कहाँ से मूव किया, high concentration to low concentration. तो सिंपल से ये एग्जाम्पल है। इसी तरीके से कोई भी cell होगी, अगर आप उसको हाई कंसंट्रेशन में रखोगे तो वो, वो भी फूल जाएगी, स्वेल अप हो जाएगी, ठीक है। तो यही इसमें कहा है कि cell गेन विल वाटर, और इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, osmosis कहेंगे, ठीक है। और इस सोल्यूशन को हम कहेंगे हाइपोटोनिक सोल्यूशन, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है, ठीक है। और इसमें क्या है कि water molecules are free to pass across Across cell membrane in both direction. जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं कोई भी cell को आप जब इसमें रखेंगे फर्स्ट वाले सोल्यूशन में तो वो मतलब किसी भी डायरेक्शन में जा सकते हैं, ठीक है। बट क्या है, but more water will and come to enter the cell. पर क्या होगा, cell में पानी ज़्यादा आएगा रेदर देन लीविंग इट, ठीक है। पानी cell मतलब ये कह रहे हैं कि cell से पानी कहीं किसी भी डायरेक्शन में अंदर या बाहर जा सकता है, पर सबसे ज़्यादा पानी इसके अंदर जाएगा cell के, ठीक है। और वो एंड अप होगी, फूल जाएगी, और रिजल्ट उसका क्या आएगा, पानी फूलने का, क्योंकि पानी का कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा है और रेजन जो दाख है वो तो इतनी पतली सी, उसमें पानी है ही नहीं, ठीक है। तो ये फर्स्ट में एक सिंपल एग्जाम्पल से मैंने आपको समझाने की कोशिश की है, ठीक है। और सेकंड में क्या है, if the medium has exactly the same water concentration as the cell, ठीक है। अगर कोई मीडियम आप इसमें ले रहे हैं और जो भी आप उसमें cell ले रहे हैं वो इक्वल इक्वल है, जैसे इसमें आपने कोई cell ली, हाँ, और पानी भी उतना ही लिया, थोड़ा सा पानी लिया, थोड़ी सी एक छोटी cell ली जिसमें ज़्यादा पानी नहीं है, ठीक है, फूली हुई फूली हुई नहीं है, तो क्या होगा, there will be no net movement. तो ना उसमें पानी अंदर जाएगा cell में, ना पानी अंदर जाएगा, ना cell से पानी बाहर आएगा, ठीक है। जो cell का साइज़ रहेगा वो कैसा रहेगा, सेम ही रहेगा। और इस तरीके के सॉल्यूशन को हम क्या बोलते हैं, आइसोटोनिक सॉल्यूशन, ठीक है ना। पानी, पानी भी हमने ज़्यादा नहीं लिया, हमने cell भी ज़्यादा वो नहीं ली, मीडियम साइज़ की ली, तो क्या होगा, वो ना फूलेगी ना श्रिंक होगी, ठीक है। तो इस टाइप के सॉल्यूशन को हम कहते हैं आइसोटोनिक सॉल्यूशन। और इसमें भी जो cell के अंदर सेल मेम्ब्रेन में जो है वाटर, वो भी मतलब किसी भी डायरेक्शन बोथ अंदर बाहर जा सकता है, पर इसमें क्या होगा, कोई भी मतलब ना अंदर जाएगा ना इतना ज़्यादा बाहर जाएगा, कोई इतना ज़्यादा मूवमेंट ही नहीं होगा वाटर का, और जो साइज़ होगा cell का वो सेम रहेगा, ठीक है, cell will stay same. Third में हमें क्या बताया है, the medium has lower concentration of water than the cell, meaning it to be very very concentrated solution. The cell lose water by osmosis. Such solution is called hypertonic solution, ठीक है। जैसे इसको हम कैसे समझा सकते हैं एक नॉर्मल एग्जाम्पल में, जैसे हमने एक कंटेनर लिया, इसमें एक ग्रेप रखा, ग्रेप्स मतलब जो अंगूर होता है उसको रखा, और इसमें हमने सॉल्ट का सॉल्यूशन बहुत हाई कंसंट्रेशन रख दिया सॉल्ट का, नमक का पानी समझ सकते हैं आप उसको, ठीक है। तो वो क्या होगा, ग्रेप जो अंगूर लिया है वो क्या होगा, उसका पानी बाहर <laughs> निकल के आ जाएगा और सॉल्यूशन में मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको हम क्या कहेंगे, इस ऐसे इसको इस ग्रेप की जगह आप कोई भी cell, एनिमल cell या प्लांट cell रखेंगे तो उसके साथ भी यही होगा, तो उसको बोलेंगे हम हाइपरटोनिक सोल्यूशन, ठीक है। तो ये आपको बस ये याद रखना है, हाइपरटोनिक सोल्यूशन कौन सा था, हाँ, आइसोटोनिक कौन सा था, हाइपोटोनिक कौन सा था, ठीक है। तो मैंने बेसिक एग्जाम्पल्स के थ्रू आपको समझाया है, आपको बुकिश लैंग्वेज में इसको अपनी भाषा में भी आप लिख सकते हैं, बट बुकिश लैंग्वेज में रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। Again water crosses the cell membrane both direction, तो इसमें भी वाटर cell मेम्ब्रेन से दोनों डायरेक्शन में क्रॉस करेगा, अंदर बाहर, बट इसमें ज़्यादातर पानी जो ग्रेप से बाहर जाएगा, ठीक है, या फिर किसी भी cell से बाहर जाएगा, ठीक है। इसको और cell क्या हो जाएगी, श्रिंक हो जाएगी, जो ग्रेप होगा हमारा वो पतला सा हो जाएगा, श्रिंक हो जाएगा, ठीक है। तो इसका एंड रिजल्ट क्या होगा, श्रिंकेज ऑफ द cell और द ग्रेप, ठीक है। तो ये भी osmosis, osmosis क्या होता है, osmosis इसमें भी तो osmosis के प्रोसेस हुई है। तो osmosis is a special case of diffusion. तो अगर कोई पूछे diffusion क्या है, osmosis क्या है, अलग-अलग है, तो osmosis की, osmosis एक स्पेशल केस है diffusion का। और ये osmosis कैसे होता है, सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू होता है, ठीक है। और इसको हम एक एक्टिविटी से समझ सकते हैं, ठीक है। तो वो एक्टिविटी क्या है, जूम हो गया ये ज़्यादा, तो ये एक्टिविटी है ये वाली, ठीक है। तो इसमें हमें क्या करना है, osmosis विद एन एग। तो osmosis एग में कैसी होती है, ये जल्दी से हम एक्टिविटी पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो इसमें हमें क्या करना है, remove the shell of an egg by dissolving it in a dilute hydrochloric acid. तो हमें जो एग की शेल रिमूव करनी है इसको एक डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड में डिज़ोल्व करके, ठीक है। अंडे की ऊपर की लेयर जो होती है वाइट वाइट कलर की, वो हमें रिमूव करनी है, ठीक है। तो ये शेल जो होती है वो कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती है, ठीक है। फिर क्या होगा, अ थिन, इसके रिमूव करने के बाद a thin outer skin now encloses the cell. तो उसके बाद एक थिन पतली सी लेयर आ जाएगी जो अंडे के ऊपर होगी, ठीक है। तो इसको हमें किसमें डिज़ोल्व करना है, एक प्योर वाटर में अंडे को डिज़ोल्व कर देना है और इसको पाँच मिनट तक ऑब्जर्व करना है। तो ये एग क्या होगा, पाँच मिनट बाद जब हम इसको देखेंगे तो ये स्वेल अप हो जाएगा because water passes into by a osmosis. तो जो पानी होगा वो अंडे में चला जाएगा, ठीक है। पानी कंटेनर में ज़्यादा है, अंडे में पानी कम है, तो वो high concentration to low concentration पानी जाएगा। पानी जहाँ पे ज़्यादा है तो वो कम साइड में जाएगा ना, जहाँ पे कमी है पानी की, है ना।
osmosis के थ्रू, तो ये अंडा फूल जाएगा, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल हो गया osmosis का। हाँ, इसी तरीके से जब आप डीशेल्ड एग, मतलब बिना जो अंडे की जो ऊपर की लेयर के बिना जो एग होता है उसको आप highly concentration of salt solution रखेंगे, नमक का जो हाई कंसंट्रेशन होता है उसमें रखेंगे पाँच मिनट के लिए, तो ये एग क्या हो जाएगा, श्रिंक हो जाएगा। इसमें फूल गया था और इसमें श्रिंक हो जाएगा, मतलब उसकी थोड़ा सा पिचक जाएगा, आप ऐसे कह सकते हैं, ठीक है। और क्या होगा, जो वाटर होगा वो एग का सारा सॉल्ट सॉल्यूशन में मिल जाएगा, okay, because the salt solution is more concentration. क्यों होगा ऐसा? क्योंकि सॉल्ट का जो सॉल्यूशन है वो ज़्यादा कंसनट्रेटेड है, ओके। तो मैंने आपको बताया था, अगर क्योंकि वाटर हमेशा high concentration to low concentration move करेगा, ठीक है। जहाँ पे भी हाई होगा कंसंट्रेशन उसकी अपोजिट डायरेक्शन में मूवमेंट होगा आपका, ठीक है। और ये जो एक्टिविटी है ये मैंने आपको रेजिन वाली समझा ही दी है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ जाएगी, आप पढ़ना फिर भी एक बार इसको, ठीक है। उसके बाद है यूनिसेलुलर और fresh water organism and most plant cell tend to gain water through osmosis, ठीक है। तो ये osmosis ऐसा नहीं है कि सेल्स में ही हो रही है, तो कुछ यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म सिंगल cell होते हैं जो, उनमें भी osmosis की प्रोसेस होती है। और कुछ फ्रेश वाटर ऑर्गेनिज्म होते हैं पानी में जो रहते हैं ऑर्गेनिज्म, उनके साथ भी ये प्रोसेस होती है। और कुछ प्लांट्स के साथ भी ये होता है, प्लांट cell के साथ, कि वो जब पानी में रहते हैं तो उनके अंदर पानी आ जाता है, ठीक है, और वो फूल जाते हैं। और कुछ प्लांट्स के साथ भी ये केस होता है। तो प्लांट्स के साथ कैसे होता है, absorption of water by plants root is also an example of osmosis, ठीक है। तो जैसे हमारे ये ट्रीज होते हैं, ठीक है, उनमें रूट्स होती हैं, पानी, पानी कहाँ होता है, अर्थ में होता है ना, ज़मीन में। तो पानी की कंसंट्रेशन यहाँ पे ज़्यादा है और रूट्स में जब कमी हो जाती है तो पानी कहाँ जाता है, high concentration to low concentration जाता है और इसी के थ्रू पानी रूट्स में जाता है, ओके। तो ये भी एक एग्जाम्पल है, कोई पूछे कि आपको osmosis का एग्जाम्पल बताइए, ठीक है, तो आप ये एग्जाम्पल बता सकते हैं कि प्लांट्स में भी osmosis होता है और यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में भी होता है, फ्रेश वाटर भी में भी होता है और प्लांट सेल्स में भी होता है, ठीक है।
फिर क्या है, this diffusion is an important process in exchange of gases, water in the life of a cell. ठीक है, ये diffusion के प्रोसेस है वो एक्सचेंज जो वाटर गैसेस का हो रहा है और जो वाटर का भी जो एक्सचेंज हो रहा है cell में, इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, उसके बाद क्या है, cell also obtain nutrients from its environment. तो cell इन गैसेस एक्सचेंज और पानी के अलावा न्यूट्रिएंट्स भी तो एनवायरनमेंट से लेती है, है ना। न्यूट्रिएंट्स नहीं लेगी तो वो लाइफ कैसे रहेगी, लिविंग कैसे रहेगी ना, न्यूट्रिएंट्स तो चाहिए होता है। ठीक है, और different molecules move in and out of the cell through transport require use of energy. तो ये जितने भी मॉलिक्यूल्स अंदर जा रहे हैं बाहर जा रहे हैं, तो इन सबको करने के लिए एनर्जी भी तो चाहिए होती है, तो वो कैसे मिलती है। ठीक है, उसके बाद हम पढ़ेंगे plasma membrane. तो ये NCERT वालों की सबसे गंदी बात मुझे यही लगती है, ये plasma membrane हमें हेडिंग कहाँ से दे रखी थी, यहाँ से, है ना। और हमें plasma membrane के बारे में ये तो मूवमेंट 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 के बारे में बताया, बट अब plasma membrane के जो होती है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। एग्जैक्टली plasma membrane क्या होती है, किसकी बनी होती है, ठीक है, कैसी होती है, वो सब पढ़ेंगे। ठीक है, तो plasma membrane is a flexible and layer है, जो मेम्ब्रेन है, जो मेम्ब्रेन मतलब एक पतली सी लेयर होती है। ठीक है, ये कैसी होती है, फ्लेक्सिबल होती है और किसकी बनी होती है, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स की बनी होती है, जो किसके होते हैं, लिपिड के और प्रोटीन के। ठीक है, तो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल की बनी होती है जो कि लिपिड और प्रोटीन के होते हैं। Okay, however we observe the structure of plasma membrane only through a electron microscope. हम जो plasma membrane का स्ट्रक्चर है वो इलेक्ट्रॉन microscope से ही देख सकते हैं। ठीक है, हम अपनी नेकेड आईज जो अपनी आँखों से सिंपली नहीं देख सकते हैं, जैसे हम और सारी चीज़ें जो हमारे आसपास होती हैं उनको अपनी आँखों से देख सकते हैं ना, उनको हम plasma membrane को अपनी आँखों से नहीं देख सकते हैं, उसके लिए हमें इलेक्ट्रॉन microscope की ज़रूरत पड़ेगी। हम cell को भी, एक नॉर्मल cell को भी अपनी आँखों से नहीं देख सकते, उसके लिए हमें microscope चाहिए होता है। ठीक है, तो कोई पूछे आप cell को आँखों से देख सकते हैं, नहीं देख सकते हैं, क्योंकि रॉबर्ट हुक ने डिस्कवरी की थी, तो अगर आँखों से देख सकते होते तो इतनी डिस्कवरी करने की क्या ज़रूरत होती ना, हम पहले ही देख लेते कि अरे ये तो पेड़ है, इसमें तो cell है, है ना, इसकी इतनी डिस्कवरी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
उसके बाद क्या है, the flexibility of a cell membrane also enables cell to engulf food and other materials from external environment. जो जो सेल मेम्ब्रेन, plasma membrane का स्ट्रक्चर मैंने दिखाया ही था, ये आउटर मोस्ट में रहता है ऐसा कुछ, ठीक है, आउटर मोस्ट कवरिंग। ये बेसिक्स मैं आपको गोल गोल करके बता रही हूँ आपको समझाने के लिए। cell का स्ट्रक्चर है तो मैंने आपको दिखाया ही था कैसा होता है, तो वो अब मैं बार बार तो नहीं बना सकती हूँ ना। तो इसकी जो plasma membrane होती है तो फ्लेक्सिबिलिटी की वजह से ये बहुत बार ऐसा होता है कि अपना खाने को और दूसरे जो मटेरियल चाहिए होता है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से, तो उनको cell को हेल्प करती है अपना खाना वाना या उसका और चीज़ें करने में, क्योंकि ये cell के पास हाथ पैर तो होते नहीं है, उसके पास अभी तो ये लेयर ही है काम करने के लिए, तो वो इसी से काम चलाते हैं वो लोग, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, एंडोसाइटोसिस। तो सबसे ज़्यादा इसको कौन करता है, अमीबा इस तरीके से अपना खाना लेता है, ठीक है। कैसे लेता है आपको जल्दी से बताती हूँ मैं। जैसे ये एक अमीबा, आपने ये प्रोसेस पढ़ी होगी बट फिर भी जिन लोगों को नहीं पता है अमीबा अपना खाना कैसे लेता है तो जल्दी से बताती हूँ मैं। जैसे ये अमीबा का स्ट्रक्चर हुआ, ये एग्जैक्टली ऐसा नहीं होता, मैं आपको समझाने के लिए बता रही हूँ। तो ये अमीबा हुआ, ठीक है। अब जब इसको खाना खाना होता है, ये यहाँ पे इसको खाना हुआ, ठीक है। अब इसको कैसे लेगा वो, तो वो जब अपना बॉडी का जो लेयर होगा वो इसको ऐसे ऐसे मोड़ेगा कि ये खाना इसके पूरे अंदर आ जाता है। ये फर्स्ट स्टेप में इसने ऐसे किया अपनी बॉडी को। फिर नेक्स्ट स्टेप में कैसे करेगा, पूरा इसको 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 पूरा अपने खाने को अंदर ही ले लेगा, ठीक है। इसको यहाँ से जोड़ते जोड़ते अंदर ही ले लेगा और ये खाना इसके अंदर आ जाएगा। तो अपनी plasma membrane का ही यूज़ करते हुए, फ्लेक्सिबिलिटी के यूज़ करते हुए ये खाना पूरा अंदर ले लेता है, ठीक है। और इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, एंडोसाइटोसिस, ठीक है, याद रखना है आपको। ये नीट के लिए ये सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट होते हैं। एंडोसाइटोसिस के क्या क्या होता है, कौन सा एनिमल करता है, ओके। ये diffusion शॉर्ट नोट्स आपको पता ही है, एमसीक्यूज आते हैं नीट में। उसके बाद हमें क्या करना है, एक एक्टिविटी है इसमें, ये आपको ही करना है कि इलेक्ट्रॉन microscope अपने स्कूल में जो भी लाइब्रेरी हैं या फिर इंटरनेट से पता करना है कि कैसा होता है, क्या होता है, कैसे वर्क करता है, स्ट्रक्चर कैसा होता है, ओके। तो ये एक्टिविटी है, आप इंटरेस्टेड हैं तो करिए, या फिर आप गूगल तो एटलीस्ट कर ही लीजिए कि इलेक्ट्रॉन microscope कैसे दिखता है, ठीक है। उसके बाद ये क्वेश्चंस दिए गए हैं, how does the substance like C O two and other water molecules come out of the cell, ठीक है। ये तो हमने अभी पढ़ ही लिया है कि सी ओ टू, ओ टू कैसे अंदर बाहर आते हैं cell के through a process called diffusion, okay.
उसके बाद सेकंड क्वेश्चन कौन सा है? Why the plasma membrane is called selectively permeable membrane. तो plasma membrane को सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन क्यों कहते हैं? क्योंकि वो जब उसको ज़रूरत होती है किसी भी मॉलिक्यूल की या कुछ भी मटेरियल की, तो जब वो अपने हिसाब से उसको सिलेक्ट करके लेता है, इसलिए उसको सिलेक्टिवली परमिएबल कहते हैं। ठीक है, आप बुकिश लैंग्वेज में खुद से बुक का याद करिए, मैं आपको समझाने के लिए बस बता रही हूँ। उसके बाद हमें पढ़ना है cell Wall. Cell Wall होती क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले cell Wall का स्ट्रक्चर देखना ज़रूरी है, बिकॉज अगर आपको स्ट्रक्चर का लोकेशन नहीं पता है तो आप जब एग्ज़ाम या कुछ भी चीज़ को जब आपको पता ही नहीं है वही अब वो रहता कहाँ है, कहाँ होता है, तो उसका फंक्शन वगैरह तो रख, याद रखना बहुत डिफ़िकल्ट हो जाएगा। तो हम लेट्स जल्दी से देख लेते हैं कि इसका स्ट्रक्चर कहाँ होता है, कैसा होता है, ठीक है। सो है, ये है structure of cell wall. So ये आपको बाहर जो लेयर नज़र आ रही है तो ये है cell Wall, ये आप मेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे ये लेयर है, ये cell Wall है। और हमारी plasma membrane जो हमने पढ़ी थी फ्लेक्सिबल सी, ये यहाँ है। तो इसके अंदर वाली जो लेयर होगी तो इसको हम plasma membrane कहेंगे, और इसके ऊपर में एक और लेयर होती है उसको हम cell Wall कहेंगे, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ रहा हो। ये एक प्लांट cell है। Cell Wall एक इम्पॉर्टेंट फीचर होता है प्लांट cell का। Cell Wall प्लांट्स में ही प्रेजेंट होती है, एनिमल cell में cell Wall नहीं होती है, ठीक है। सो हम प्लांट cell को, सॉरी cell Wall को डिटेल में पढ़ते हैं। तो plant cell in addition to plasma membrane another rigid outer covering called cell wall, ठीक है। तो प्लांट cell में plasma membrane तो होती ही होती है जो एनिमल्स में होती है, तो प्लांट्स में वो plasma membrane भी होती है और एक इंपॉर्टेंट लेयर भी होती है जिसका ना जो रिजिड होती है और उसकी आउटर मोस्ट कवरिंग होती है plasma membrane की भी आउटर मोस्ट कवरिंग, उसको हम कहेंगे cell Wall, ठीक है, जो कि होती है रिजिड, बहुत कठोर सी होती है, रिजिड मतलब कठोर, ठीक है। उसके बाद क्या है, cell wall lies outside the plasma membrane, ये तो मैंने पढ़ाई दिया आपको। Cell Wall plasma membrane के भी आउटसाइड में रहती है। Plant cell wall mainly composed of cellulose, ठीक है। जो हमारी plasma membrane थी वो लिपिड और प्रोटीन की बनी थी, और ये किसकी बनी है, सेल्यूलोज की, ठीक है। Cellulose is a complex structure, ये बहुत कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है। जैसे कोई सिंपल स्ट्रक्चर हुआ तो उसे सिंपल बोलेंगे, कॉम्प्लेक्स मतलब थोड़ा सा डिफिकल्ट स्ट्रक्चर, ठीक है।
सिंपल ना हो जो, उसका ऑपोजिट, ठीक है। और ये क्या होता है, कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है सेल्यूलोज, और क्या होता है, स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है जो भी प्लांट्स होते हैं उनमें, ठीक है। अब उनमें तो स्ट्रेंथ प्लांट्स में कहाँ से आएगी, स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ, उनका स्ट्रक्चर्स हमेशा मतलब स्ट्रेट रहें, पत्तियाँ, उनका शेप सही रहे, तो कौन स्ट्रक्चरल सपोर्ट स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगा, सेल्यूलोज, ठीक है, क्योंकि वो cell Wall प्रेजेंट होती है उसमें। इसमें और क्या दिया है, when a living plant cell loses water through a process called osmosis, there is a shrinkage और contraction of contents of the cell away from the cell wall. तो क्या होता है, और इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, प्लाज्मोलिसिस। क्या होता है, जब प्लांट कोई, कोई लिविंग प्लांट है, जब इसमें से पानी का लॉस हो रहा है, ठीक है, वाटर का स्टोव का लॉस हो रहा है, तो क्या होगा, ये प्लांट श्रिंक हो जाएगा। अब किसी भी चीज़ में से आप पानी निकाल दो तो वो श्रिंक हो जाएगा ना, सिकुड़ जाएगा। तो उसको, उस प्रोसेस को क्या कहेंगे हम, नहीं नहीं, और उसमें सिकुड़ तो जाएगा, उसके बाद क्या होगा, उसका जो कंटेंट होगा, cell में कंटेंट होगा, और जो cell Wall होगी, जैसे ये cell है, ठीक है, इसके बाहर ये cell Wall हो गई और उसमें कंटेंट्स होगा जैसे nucleus, ठीक है, गोल्गी बॉडी। जब ये श्रिंक होगा तो ये cell Wall और ये कंटेंट दूर दूर चला जाएगा ना एक दूसरे से, ठीक है। तो इसको हम प्रोसेस को क्या कहेंगे, प्लाज्मोलिसिस, ठीक है। इसको हम इस एक्टिविटी से समझेंगे। ये एक्टिविटी दी है 5.6 में, इसके थ्रू हम प्लाज्मोलिसिस को समझेंगे। तो इसमें क्या करना है हमें, mount the peel of rhion leaf, rhoeo leaf in a water, in a water on a slide, examine cell under the high power microscope, note the small green nodules called chloroplast, they contain a green pigment called chlorophyll. और इसको हमें सॉल्ट सॉल्यूशन में रख देना है। तो इसमें सिंपली क्या करना है, आपको रियो लीफ लेनी है, एक एक्टिविटी करना इज़ सो इम्पॉर्टेंट बिकॉज उसमें आपको एक आइडिया हो जाता है। अगर आप बेसिक थ्योरी थ्योरी पढ़ते रहेंगे तो आपको जो एक्चुअल व्यू और जो माइंड सेट है ना वो क्रिएट नहीं हो पाएगा। सो एक्टिविटीज़ करना इसलिए इम्पॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो हमें रियो लीफ लेनी है और उसको पानी में डालना है और उसको स्लाइड में रख देना है, ठीक है। और microscope में रखना है उसको हाई पावर में, ठीक है। उसके बाद क्या है, उसमें आपको एक ग्रीन ग्रीन ग्रेन्यूल्स दिखेंगे जो कि क्या होते हैं, उनको क्या बोलते हैं हम ग्रीन ग्रेन्यूल्स को, क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट क्या होते हैं, क्लोरोप्लास्ट कंटेन करते हैं कुछ ग्रीन सब्सटेंस और उसको हम क्या बोलते हैं, क्लोरोफिल।
क्लोरोप्लास्ट हैं वो एक ग्रीन कंटेन करते हैं, they contain a green substance contain करते हैं, उसको हम क्या बोलेंगे, क्लोरोफिल। तो जो क्लोरोफिल होती है इसी की वजह से जो प्लांट्स होते हैं ग्रीन ग्रीन, वो क्लोरोफिल पिगमेंट की वजह से ग्रीन होते हैं, ठीक है, ओके। तो क्लोरोप्लास्ट में होते हैं कुछ ग्रीन सब्सटेंस, उनको बोलते हैं हम क्लोरोफिल, ठीक है। और उसको हम क्यों, कौन से सोल्यूशन में रखेंगे, एक शुगर सोल्यूशन में रखेंगे फॉर आ, और उसको क्या कर देंगे हम, माउंट कर देंगे लीफ को और स्लाइड, स्लाइड पे उसको मतलब रख देंगे, स्लाइड बना देंगे। अगर आपने एक्सपेरिमेंट्स किए हो तो आपको पता होगा कि स्लाइड कैसे प्रिपेयर करते हैं, इसमें तो बेसिकली बता रहे हैं हम क्या करना है, ठीक है। और उसको हमें, अ, दो तीन मिनट के लिए रखना है और उसको ऑब्जर्व करना है, ठीक है, कि उसमें क्या होता है क्या नहीं होता है। इसी तरीके से हम दूसरी एक रियल लीफ लेंगे और उसको बॉइलिंग वाटर में डाल देंगे फॉर अ फ्यू मिनट्स, ठीक है। लीफ लेके बॉइलिंग वाटर में डाल देनी है, तो उससे क्या होगा, उसकी cell ही मर जाएँगी, है ना, उसकी cell मर जाएँगी। जब आप पानी में कुछ उबाल दो तो वो बिल्कुल जैसे पत्ते वत्ते उबालते हैं, जैसे आपने पालक अगर कभी पानी में उबाली हो तो आपको पता चला पूरी लूज़ लूज़ सी हो जाती है, है ना, उसकी सेल्स ही मर जाती हैं। तो क्या होगा, और फिर उसके बाद उस लीफ को माउंट कर देना है स्लाइड पे, स्लाइड पे रख के उसको microscope में देखना है और फिर उसके ऊपर एक स्ट्रॉन्ग सॉल्ट और शुगर सोल्यूशन जो हमने इसमें किया था वो भी कर देना है। तो और उसको एक मिनट के बाद ऑब्जर्व करना है। तो हम क्या, और इसके बाद हम क्या देखेंगे, हम इसमें प्लाज्मोलिसिस की प्रोसेस देखनी है, जो वाटर लॉस होता है, ये हमने पढ़ा था ना प्लाज्मोलिसिस, ये वाली प्रोसेस, वाटर लॉस हो रहा है प्लांट्स में और उसके जो cell का कंटेंट है और cell है, cell Wall, वो एक दूसरे से दूर दूर हो जाते हैं। ये जैसे cell के कंटेंट हुए और ये cell Wall हुई, ये एक दूसरे से दूर दूर हो जाते हैं, ठीक है। तो क्या होगा, तो इसमें इस एक्टिविटी से हमें क्या पता चलेगा कि ओनली जो लिविंग सेल्स हैं वो दिखेंगी हमें, और जो डेड सेल्स हैं जो हमने पानी में उबाल दी थी वो एब्जॉर्ब ही नहीं कर पाएँगे कुछ पानी, osmosis की प्रोसेस कर ही नहीं पाएँगी क्योंकि वो मर गई हैं। उनको हमने जब पानी में उबाल दिया था बॉइलिंग वाटर में तो वो मर जाएँगी, तो वो कैसे एब्जॉर्ब करेंगी, कैसे उसमें osmosis की प्रोसेस होगी। तो इसमें बताया जाता है कि लिविंग सेल्स ही कुछ भी प्रोसेस एक्टिविटीज़ कर सकती हैं, जो सेल्स मर गई हैं वो कैसे करेंगी एब्जॉर्ब वाटर, ठीक है। उसके बाद हमें पढ़ना है cell Wall के बारे में, थोड़ा सा और पढ़ते हैं। जो cell Wall होती है ये परमिट करती है प्लांट्स, फंगाई, बैक्टीरिया को to withstand very dilute hypotonic external media without बर्स्टिंग, ठीक है, कैसे करती है, जैसे आप एक कंटेनर लेंगे, ठीक है, तो इसकी जो cell होगी उसमें पानी वानी भर दिया हमने, ठीक है, तो प्लांट cell की बात कर रहे हैं हम, तो प्लांट cell में ये cell Wall है, ठीक है, जो कि बहुत रिजिड है, ठीक है। तो इसमें जब हाई पानी बहुत ज़्यादा है तो high concentration to low concentration water move करेगा तो जो cell होगी वो फूलना स्टार्ट हो जाएगी। तो जो cell Wall होगी तो उसको फटने से बचा के रखेगी, ठीक है। ये और इसी सॉल्यूशन को हम क्या बोलते हैं, हाइपोटोनिक, हमने जो फर्स्ट वाला पढ़ा था ना हाइपोटोनिक सॉल्यूशन, ठीक है, तो वो। और यही जो cell Wall होगी वो क्या करेगी, उसको पानी तो लेगी, उसको फूल फूलने भी देगी। अब cell ऑलमोस्ट मतलब हायर कंसंट्रेशन में पानी मूव कर रहा है तो वो ऑलमोस्ट फूल जाएगी, स्वेल अप हो जाएगी, और ये cell Wall इसके against, cell wall pressure against उसके लगाएगी, अपना cell Wall भी तो कुछ प्रेशर लगाएगी, ठीक है, और वॉल एग्जर्ट इक्वल प्रेशर लगाएगी, पूरा जितना बाहर से लग रहा है इधर से भी उतना ही प्रेशर लगेगा, ठीक है। और इस कंडीशन में क्या होगा, जो प्लांट cell होगी वो ज़्यादा देर तक पानी में रह पाएगी बिना फटे, कंपेरेटिव टू एनिमल cell, क्योंकि एनिमल cell जो होते हैं इसमें क्या नहीं होती है, cell Wall नहीं होती है, इसमें सिर्फ plasma membrane होती है, ठीक है, cell Wall नहीं होती है। और प्लांट्स जो हैं, प्लांट्स इसमें ऊपर से cell Wall भी होती है, तो ये ज़्यादा टाइम तक रखी रहेगी पानी में अगर हम इसी तरीके के सॉल्यूशन में इसको रखेंगे comparative to plant cell. Animal cell, plant cell ज़्यादा देर तक रहेगी, एनिमल cell नहीं रह पाएगी, ठीक है, यही सब इसमें है। उसके बाद हमें पढ़ना है nucleus, ठीक है, nucleus बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपको बहुत अच्छे से nucleus कवर करना है, एक एक पॉइंट हम अच्छे से क्लियर करेंगे। और आज आई थिंक हमारा nucleus या साइटोप्लाज्म कितना हो जाएगा, लेट्स सी कितना हम कम कवर अप कर पाते हैं। nucleus ही कवर करते हैं क्योंकि वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा तो फिर बच्चे भी बोर हो जाएंगे पढ़ पढ़ के, सो सिर्फ आज nucleus ही कवर करेंगे। तो nucleus मैंने आपको दिखाया ही था उसमें जब मैंने आपको डायग्राम दिखाए थे, बट एक बार फिर से nucleus को देख लेते हैं, आप लोग भूल गए होंगे मुझे पता है, तो nucleus देख लेते हैं बिकॉज डायग्राम अगर सामने ना हो तो फिर पढ़ने में उस चीज़ का कैसे पता चलेगा, ठीक है। तो हम nucleus को देखते हैं। सो ये एक प्लांट cell है और उसका nucleus कहाँ है, ये रहा nucleus, ये बीच में ये nucleus है, ठीक है। और ये सारे cell organelles हैं, ये cell Wall हमने देखी था, ठीक है। तो nucleus की एक बार लोकेशन आपको याद रखने चाहिए, याद रहनी चाहिए, हमेशा ये सेंटर में ही मोस्टली होता है। और और सारे ये सब है, इनके बारे में हम डिटेल में आगे चैप्टर में पढ़ेंगे, so you don't need to worry about it.
So remember the amount of onion onion peel we prepared ठीक है तो ये एक एक्सपेरिमेंट हमने फर्स्ट पार्ट में इस चैप्टर के किया था, तो सबसे ऊपर में ही है, सबसे फर्स्ट पेज पे वो एक्सपेरिमेंट जो ऑनियन के साथ हमने किया था। तो उसमें हमने क्या देखा था, उसको हमने पील को आयोडीन में पुट किया था और उसमें क्या हुआ था, हमने क्या ऑब्जर्व करने की कोशिश की थी कि आयोडीन सोल्यूशन में कोई डिफरेंस आ रहा है, पूरा आयोडीन सब में कलर जो है आयोडीन का वो पूरे cell में जो आ, जो उसमें हमने आयोडीन डाला है तो उसमें सब जगह स्टेन प्रॉपरली आया है या नहीं, क्या अलग अलग स्टेन आया है। ठीक है, तो हमने ये देखने की कोशिश की थी। तो आपको इसमें पूछा जा रहा है कि इसमें सब क्या लगता है, did each cell get evenly coloured. ठीक है, तो अगर आपने वो एक्सपेरिमेंट पढ़ा था तो आपको पता होगा, और आपने नहीं पढ़ा है तो आप पार्ट वन जाके देख सकते हैं। ठीक है, तो इसमें डिफरेंस क्या है, सो, इस एक्सपेरिमेंट में हमने पढ़ा था कि कुछ कलर जो डीपली स्टेन आ रहे थे और कुछ कलर जो पोर्शन थे cell के वो लाइट कलर में थे और कुछ डीपली कलर्ड थे। ठीक है, तो वो क्यों होता है, तो according to chemical chemical composition different regions of cell get differently coloured. ठीक है, तो क्योंकि केमिकल कंपोजिशन cell में अलग अलग होता है, इसलिए आयोडीन का जब सोल्यूशन डालेंगे तो वो सब उसमें जो भी पोर्शंस हैं वो अलग तरीके से अलग कुछ मतलब डार्कली स्टेन होंगे, मतलब डार्क डार्क कलर का दिखेंगे, कुछ लाइट कलर के दिखेंगे। ठीक है, तो हाँ, तो कुछ डार्क कलर के दिखेंगे और comparative to other regions. Apart from iodine, तो हम इसमें आयोडीन के अलावा सेफ्रेनिन सोल्यूशन भी डाल सकते हैं और मिथिलीन ब्लू सोल्यूशन भी डाल सकते हैं। ठीक है, so we observed cell from an onion, let's see now the above body. ठीक है, तो हमने पहले तो ऑनियन पे एक्सपेरिमेंट किया था, अब हम अपनी ओन बॉडी पे एक्सपेरिमेंट करेंगे। किस तरीके से करेंगे, so let's take a glass slide with a drop of water in it. तो हमें ग्लास स्लाइड लेनी है। ग्लास स्लाइड मैंने आपको बताया था कुछ इस तरह की ग्लास स्लाइड होती है, इसमें एक ड्रॉप हमें पानी डालना है। Using a ice cream spoon gentle scrape inside the surface of the cheek. ठीक है, तो अपने एक सरफेस चीक मतलब गालों के सरफेस से कुछ ऐसे स्क्रेप करना है, उसमें से जो भी निकलेगा आपको स्लाइड पे रख देना है। ठीक है, और फिर क्या करना है, निडल की हेल्प से, अगर स्पून से नहीं हो रहा है तो निडल की हेल्प से जो दांतों के अंदर या चीक्स के आसपास कुछ कुछ लगा होता है ना हमारे, तो वो स्क्रेप करके हमें इस स्लाइड पे रखना है। ठीक है, और इस स्लाइड को हमें इस पे इवनली इसको स्प्रेड कर देना है, जो भी निकलेगा उसको इवनली इस पे स्प्रेड कर देना है। ठीक है, तो हमें क्या और इस पे क्या डालना है, हमें मिथिलीन ब्लू का सोल्यूशन डालना है। ठीक है, और उसको ऑब्जर्व करना है microscope पे। ठीक है, तो उससे क्या होगा, हमें क्या दिखेगा, हमें क्या देखना है और इसमें हमें शेप देखना है, सेल्स का कैसा शेप होता है, और उसको ऑब्जर्वेशन सीट पे ड्रॉ करना है। तो अगर आप ये एक्सपेरिमेंट स्कूल में कर सकते हैं तो ज़रूर कीजिए, ठीक है, और नहीं कर सकते हैं तो एटलीस्ट एक्टिविटीज़ को पढ़िए। तो was there a darkly coloured spherical oval dot like structure near the centre? तो आपको क्या कोई डार्क कलर का एक गोल गोल सा डॉट लाइक स्ट्रक्चर दिखा क्या? अगर आप जब microscope में देख रहे हैं या पूछ रहे हैं, ठीक है, एक्टिविटी में, तो this structure is called nucleus, तो इसी को nucleus कहते हैं, ठीक है। उसके बाद similar to onion peel cells, ठीक है, तो ऑनियन पील सेल्स के सिमिलर ही दिखेगा। हाँ हाँ आ रहे आ रहे।